चुनाव की तारीखों का ऐलान होने के बाद अब वार पलटवार भी शुरू हो गया है। congress नेता अधीर रंजन चौधरी ने सात चरण में चुनाव कराए जाने को लेकर आयोग पर निशाना साध दिया है। आपको बता दें कि उन्होंने उन पर तंज कसा। वहीं देखिए, BJP नेता shahnawaz hussain ने कहा कि इस बार BJP 270 पार होगी और NDA के साथ मिलकर 400 पार।
देखिए, सात चरण में चुनाव क्यों, अगर इलेक्शन कमीशन अगर सही समझे दस चरणों में भी चुनाव किया जा सकता है। लेकिन बात यह है कि पिछले साल में भी सात चरणों में चुनाव हुई थी। इतना डिजिटल इंडिया की बात होते हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात होती है, इतने सारे हमारे देश में सब कुछ आधुनिक बनाए जाते हैं, लेकिन सात चरणों में हम फंसे हुए हैं।
BJP के कार्यकर्ता और देश की जनता फिर से मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाने को तैयार है। फिर एक बार मोदी सरकार बनेगी, अब की बार 400 के पार जाएँगे। ये आत्मविश्वास से हम लोग चुनाव के मैदान में जाने वाले हैं।